नमस्कार दोस्तों, मैं nmpanday, platform education centre private limited के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। NTPC CBT वन में पूछे गए बेहतरीन सवालों की खड़ी ले, कड़ी लेकर एक बार फिर मैं उपस्थित हुआ हूं। आज आप अपने इस सेशन की शुरुआत करते हैं। देखते हैं सवाल नंबर पहला क्या कह रहा है। त्रिभुज पी क्यू आर में क्यू आर को एस तक इस प्रकार बढ़ाया जाता है कि आर एस बराबर आर पी हो जाए। ध्यान दीजिएगा, पी क्यू आर एक त्रिभुज है, पी क्यू आर एक त्रिभुज है जिसमें पी क्यू और आर एक आपका ट्रायंगल है, जिसमें क्यू आर को इस प्रकार बढ़ाया गया कि आर एस और आर पी बराबर हो जाए, ये वाला साइड इस वाले साइड्स के बराबर हो जाए। इसको हम मिला लेते हैं मेरे दोस्त, इसको हम मिला लेते हैं। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहला बात हम ये करते हैं कि अगर ये दोनों साइड्स बराबर हैं तो यहां एंगल अगर थीटा होगा तो इसके सामने ये वाला एंगल थीटा होगा। क्यों? बराबर भुजा के सामने के कोण बराबर होते हैं, बराबर भुजा के सामने के कोण क्या होते हैं? बराबर होते हैं मेरे दोस्त। अब ध्यान दीजिए, कहा गया पी आर क्यू बराबर सत्तर डिग्री, पी आर क्यू सत्तर डिग्री है, पी आर क्यू आपका सत्तर है। तो बताइए इस ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल में ये वाला आपका जो एंगल बना है क्या एक्सटीरियर एंगल है? और इस एक्सटीरियर एंगल का मान जो होता है दोनों इंटीरियर एंगल के सम के बराबर होता है, दोनों इंटीरियर एंगल के सम के बराबर होता है, अर्थात टू थीटा का वैल्यू कितना? सत्तर, तो थीटा बराबर आ जाएगा थर्टी फाइव डिग्री, यानी ये आपका पैंतीस डिग्री आ गया। ये मेरे दोस्त पैंतीस और ये भी आपका कितना? थर्टी फाइव डिग्री। कहा गया है क्यू पी एस एक सौ दस डिग्री है, क्यू पी एस ये पूरा का पूरा एंगल आपका दिया हुआ है कितना? एक सौ दस डिग्री। तो हमसे पूछा गया है पी क्यू एस की माप क्या होगी, पी क्यू एस की माप क्या होगी। ध्यान दीजिए, बड़े वाले ट्रायंगल में पी क्यू एस की जब हम लोग बात करेंगे तो ये आपका एक सौ दस का है, ये आपका पैंतीस का है, तो एक सौ दस और तीस, एक सौ चालीस और एक सौ पैंतालीस, यानी ये वाला एंगल जो होगा थर्टी फाइव का होगा। थर्टी फाइव डिग्री इस सवाल का सही उत्तर होगा। Thirty five is the right answer, option number D. Option number D इस सवाल का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट सवाल की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल क्या है, ध्यान देंगे। क्वेश्चन नंबर टू कहा गया है तीन के पावर फोर्टी फाइव माइनस वन और थ्री के पावर थर्टी फाइव माइनस वन का महत्तम समापवर्तक ज्ञात करें। ध्यान दीजिएगा, इस तरह का कभी भी सवाल आएगा three to the power forty five, यानी पावर जब बड़ा दिया जाए, पावर जब बड़ा दिया जाए तो इस प्रकार से आप इसको लिख सकते हैं क्या, तीन के पावर फोर्टी फाइव को लिख सकते हैं तीन के पावर पांच के पावर नौ।
माइनस वन के power five to the power nine. ध्यान देना मेरे दोस्त, इसको हमने लिखा है तो पांच नवा पैंतालीस, पांच नवा पैंतालीस, एक के पावर कुछ भी रखेंगे एक ही वैल्यू होगी। अब इसको आप लिख सकते हैं two forty three to the power nine minus minus one to the power क्या नाइन। दूसरा है मेरे दोस्त, थ्री के पावर थर्टी फाइव है तो तीन के पावर पांच के पावर सात लिखेंगे, माइनस थ्री के पावर वन के पावर पांच टू दी पावर क्या सात लिखेंगे। यहां से आ जाएगा ये 243 के पावर कितना सात माइनस वन के पावर कितना सात। अब आपके पास कंसेप्ट आता है a के पावर n माइनस बी के पावर n में, ध्यान दीजिएगा a के पावर n माइनस बी के पावर n में n अगर ऑड नंबर हो, n क्या हो ऑड नंबर हो, तो यह संख्या a माइनस बी से डिविजिबल होती है। a माइनस बी से क्या होती है डिविजिबल होती है। तो a माइनस बी से जब डिविजिबल होती है तो ध्यान दीजिएगा इस संख्या की जब हम लोग बात करेंगे तो 243 में से एक घटेगा 242 ये कटेगी। और ये देखिए 243 में से इसमें भी ये पावर क्या है ऑड है, तो ऑड है तो ये 243 माइनस एक यानी 242 से कटेगी। कहने का मतलब ये दोनों की दोनों संख्याएं जो आ गई, दोनों की दोनों संख्याएं आपका 242 से डिविजिबल है। इसका मतलब जो दोनों संख्याओं को काटने वाली संख्या होती है वही तो एचसीएफ होती है। इसका मतलब ये अगर ये 242 से डिविजिबल है और ये भी 242 से डिविजिबल है, इसका मतलब आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी 242 ही इस सवाल का सही उत्तर होगा। 242 is the right answer. Next सवाल की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। त्रिभुज एक्स वाई जेड में एक्स वाई बराबर 12 सेंटीमीटर, वाई जेड बराबर 18 सेंटीमीटर। ध्यान देना मेरे दोस्त, त्रिभुज X Y Z, X Y Z में एक्स वाई 12 दिया हुआ है, वाई जेड आपका 18 दिया हुआ है। कह रहा है एक्स डब्ल्यू जो एक्स वाई जेड का एक एक्स वाई जेड का एक कोणीय द्विभाजक है जो वाई जेड को, ध्यान दीजिएगा, एक्स डब्ल्यू जो एक्स वाई जेड का एक एक्स वाई जेड नहीं कीजिएगा, यहां वाई एक्स जेड कीजिएगा, वाई एक्स जेड का एक कोणीय द्विभाजक है जो वाई जेड को बिंदु डब्ल्यू पर इस प्रकार मिलता है। ध्यान दीजिएगा ये कोणीय समद्विभाजक है, ये वाला साइड दोनों को एंगल बराबर, यहां डब्ल्यू है, ठीक है। कहा गया है Y W, Y W, Y W और वाई जेड का मान चार अनुपात पांच है, यानी ये चार है और ये आपका क्या है पांच है। तो कहा गया है त्रिभुज की तीसरी भुजा की लंबाई अर्थात एक्स जेड की लंबाई क्या होगी। किसी भी त्रिभुज के एक कोणीय समद्विभाजक, एक कोण का समद्विभाजक सामने वाली भुजा को उसी अनुपात में विभाजित करता है जिस अनुपात में वे उस कोण को बनाने वाली भुजा का होता है। यानी आप कहेंगे एक्स वाई बटा क्या एक्स जेड बराबर होगा वाई डब्ल्यू बटा डब्ल्यू जेड के, बटा क्या, डब्ल्यू जेड के। ध्यान दीजिएगा, ऐसे भी आप कर सकते हैं कि ये चार है तो इसके सामने ये बारह था, ये पांच है तो इसके सामने क्या होगा, ये देखिए ये तीन गुना किया गया है तो इसका भी ये तीन गुना कर दीजिए, गुना तीन करेंगे तो कितना हो जाएगा पंद्रह सेंटीमीटर। इस सवाल का सही आंसर होगा fifteen centimetre is the right answer, option number C. Option number C. Value put करेंगे तो एक्स वाई का वैल्यू क्या दिया हुआ है मेरे दोस्त, एक्स वाई का वैल्यू दिया हुआ है बारह, एक्स जेड आपको निकालना है और ए वाई डब्ल्यू का वैल्यू जो है, वाई डब्ल्यू का वैल्यू जो है चार है और डब्ल्यू जेड का वैल्यू आपका पांच है, चार तिया बारह यानी एक्स जेड का जो मान होगा पांच तिया कितना पंद्रह सेंटीमीटर। इस सवाल का सही आंसर होगा पंद्रह centimetre is the right answer, option number C. Next सवाल की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल क्या कह रहा है, ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, ध्यान दीजिएगा। दो जहाज एक लाइट हाउस के दोनों ओर समुद्र में नौकायान कर रहे हैं। जहाजों से देखे जाने पर लाइट हाउस के शीर्ष के उन्नयन कोण क्रमशः 45 डिग्री और 60 डिग्री हैं। यदि लाइट हाउस की ऊंचाई लाइट हाउस की ऊंचाई इक्यासी मीटर हो तो दोनों जहाजों के बीच की दूरी क्या होगी। ध्यान दीजिएगा, एक लाइट हाउस है, एक लाइट हाउस है, ये लाइट हाउस है जिसकी ऊंचाई दिया हुआ है कितना इक्यासी मीटर, इक्यासी मीटर। कहा गया कि दोनों ओर से देखा जा रहा है, एक बार इधर जहाज से हम देख रहे हैं और एक बार इधर हम जहाज से देख रहे हैं। एक तरफ का एंगल दिया गया है मेरे दोस्त 45 डिग्री का, 45 डिग्री का, और दूसरे तरफ एंगल जो दिया हुआ है वो आपका 60 डिग्री का है, 60 डिग्री का है, 60 डिग्री का है। ध्यान दीजिएगा, इन दोनों जहाजों के बीच की दूरी आपसे पूछी गई है, इसका ऊंचाई दिया हुआ है कितना 81। मान लिया जाए ए बी सी। ध्यान क्या देना है, जब एक एंगल का मान 45 डिग्री होता है, जब एक एंगल का मान 45 डिग्री होता है, इस त्रिभुज की जब हम लोग बात करेंगे ए बी डी की, ए बी डी की, तो ए बी डी में 45 के सामने का रेशियो अगर हम 1 लिखें और इसके रेशियो भी 1 हो जाएगा और ये आपका रूट टू हो जाएगा। क्लियर है? जब इस ट्रायंगल ए डी सी में बात करेंगे, ए डी सी में बात करेंगे तो इसका 60 के सामने आपका रेशियो रूट थ्री होता है, ये आपका 30 हो जाएगा, ये आपका 1 हो जाएगा और ये आपका कितना होता है 2 होता है। क्लियर है मेरे दोस्त? अब मेरी बात समझिएगा, इन दोनों त्रिभुजों में क्या चीज कॉमन है, तो आप कहेंगे ये लाइट हाउस की ऊंचाई सर कॉमन है, लाइट हाउस की ऊंचाई कॉमन है। देखिए एक बार लाइट हाउस की ऊंचाई जो है अनुपात 1 के बराबर आया है और एक बार क्या अनुपात 3 के बराबर आया है, तो इन दोनों अनुपात को हम बराबर करेंगे। इन दोनों को अगर बराबर किया जाए तो इसमें रूट तीन से गुना करना पड़ेगा, तो यहां भी रूट तीन से गुना करना पड़ेगा, अर्थात ये अब रूट तीन हो जाएगा पूरा हाइट, और ये आपका बी डी का वैल्यू रूट थ्री हो जाएगा, और ये टोटल कितना है, वन है। ध्यान से समझिएगा, हमको निकालना है रूट थ्री प्लस वन का वैल्यू। रूट थ्री यहां से यहां तक और वन यहां से यहां तक, यानी अनुपात रूट थ्री प्लस वन का वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है। और रूट तीन का मान हमें दिया हुआ है, रूट तीन, रूट तीन का जो वैल्यू है, रूट तीन का वैल्यू दिया हुआ है कितना, इक्यासी मीटर, इक्यासी मीटर। रूट तीन का वैल्यू क्या दिया हुआ है, रूट तीन का वैल्यू दिया हुआ है कितना, इक्यासी मीटर। तो बताइए एक का वैल्यू क्या होगा, एक का वैल्यू होगा इक्यासी बटा रूट तीन, इक्यासी बटा क्या, रूट तीन, इक्यासी बटा रूट तीन अगर एक यूनिट का वैल्यू दिया हुआ है तो मेरे दोस्त रूट थ्री प्लस वन का वैल्यू हो जाएगा इक्यासी बटा root three into root three plus one, root three plus one, root three plus one, root three plus one, root three plus one. ध्यान देना है, यही इस दोनों जहाजों के बीच की दूरी हो जाएगी, अर्थात आप लिख सकते हैं root three plus one into क्या, इक्यासी आप बटा रूट तीन बटा क्या, रूट तीन मीटर होगा तो मीटर और सेंटीमीटर होगा तो सेंटीमीटर। यही इस सवाल का सही आंसर होगा। तो ध्यान दीजिए किस ऑप्शन में ये आ रहा है, देख लेते हैं। इक्यासी one plus root three divided by root three, यही आपका इस सवाल का सही आंसर होगा, option number A. Option number A is the right answer, option number A इस सवाल का सही उत्तर होगा। तो इस वीडियो में हम लोग इतना ही रखेंगे, अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे इसी उत्साह उमंग के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.